मुसल्मान पसमांदा क्यों है? मुसल्मान और पसमांदगी इन दोनों का तो जैसे चोली दामन का साथ है मुसल्मान और पस्मांदगी इन दोनों का तो चोली दामन का साथ है क्यों शायद यूँ के मुसल्मान बुनियादी इल्म से, दानिश से, मन्तिक से और साइंस से शायद यूँ के मुसल्मान बुनियादी इल्म से, दानिश से, मन्तिक से और साइंस से एक खास पुर्खाश रखता है और यह क्यों? यह यूँ के बुनियादी इल्म, दानिश, मन्तिक और साइंस सिर्फ और सिर्फ तहकी को इस तफसार की फिजा में ही जी सकते हैं यह यूँ के बुनियादी इल्म, दानिश, मन्तिक और साइंस सिर्फ और सिर्फ तहकी को इस तफसार की फिजा में ही जी सकते हैं और सिर्फ साइल को इस बात पर मजबूर कर देता है कि वो अपने कुछ महबूब नजरियाद को और सिर्फसार कभी कभी साइल को इस बात पर मजबूर कर देता है कि वो अपने कुछ महबूब नजरियाद को दलाइल और शवाहिद की रोशनी में अफसुर्दा खातिर होकर रद कर दे और इसलाम के नाम पर जो नकली दीन मुझे आज बेचा जा रहा है वो मुर्तद को वाजबूल गतल गरदानता है और इसी बात का डर और इसी बात का डर मुझे मा के पेट से ही सवाल करने से रोकता चला आ रहा है मुझे से कहा जाता है कि जो कुछ भी दाढ़ी वाला कहे वो ही आखे मूंद कर मान लो मुझे से कहा जाता है कि जो कुछ भी दाढ़ी वाला कहे वो ही आखे मूंद कर मान लो और जो मैं आखे मूंदने की आदत डाल लेता हूँ तो मेरी आखे क्यों कर खुले और जो मैं आखे मूंदने की आदत डाल लेता हूँ तो मेरी आखे क्यों कर खुले और दलाईल और शवाहिद बुनियारियल मुदानिश मंतिक और साइंस की रोशनी क्यों कर मेरी जिंदगी को मुनवर करे और क्यों कर मैं और क्यों कर मैं पस्मांदगी को खैर बाद कहूं झाल